Hello, welcome to Chinmayi cakes and classes. Basic to professional cake series का आज का हमारा पांचवा video है और ये हमारी बिल्कुल फ्री केक सीरीज़ है, जिसमें आपको सिंगल रुपी भी पेड नहीं करना होगा। हर एक video आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में, मतलब हर एक जानकारी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में दी जाएगी। इसमें बहुत सारे एक्सक्लूसिव फ्लेवर्स में केक बनेंगे और उसी के साथ बहुत बढ़िया डेकोरेशंस भी होंगे। हमने हमारे केक क्लास का व्हाट्सएप नंबर भी आप सबके साथ शेयर किया हुआ है और इस सीरीज़ से रिलेटेड जितने भी वीडियोस है उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दी है। तो चलिए स्पॉन्ज बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। पहले तो हमने केक जेल लिया है, ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर है। ये हमारा वन फोर्थ का टीस्पून है, लेकिन हम इससे आधा मतलब वन एट टीस्पून ही यहाँ पर केक जेल लेंगे। हाफ के जी केक के लिए आपको one eight teaspoon cake gel लेना है और वन के जी केक के लिए आपको वन फोर्थ टीस्पून लेना है। और हमने इसमें ऐड किया है one fourth cup normal water. अब हमें केक जेल बीट करना है। पहले तो हम स्लो स्पीड पर सिर्फ वन मिनट तक ही बीट करेंगे, उसके बाद हम धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे। एक्चुअली केक जेल और न्यूट्रल जेल दो अलग अलग जेल हैं। केक जेल हम स्पॉन्ज बेकिंग में यूज़ करते हैं और neutral gel sorry neutral gel जो होता है वो हम डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं। देखिए हमने यहाँ पर धीरे धीरे स्पीड बनाना स्टार्ट किया है। केक जेल से क्या होता है कि हमारा स्पॉन्ज अच्छी तरह से, मतलब बहुत ही अच्छी तरह से फूलता है, वो बिल्कुल स्पॉन्जी बनता है, बिल्कुल पोरस इन नेचर बनता है। आपने यहाँ पर देखा होगा जैसे जैसे हम स्पीड बढ़ा बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे इस टाइप का हमें लुक मिल रहा है हमारे मिश्रण का, मतलब केक जेल और वाटर का। बिल्कुल परफेक्ट हमारा केक जेल बीट हुआ है। अब हम क्या करेंगे, बीटर साइड में रखेंगे, देन टीन को ग्रीस करेंगे। हमने फर्स्ट video में क्या किया था, टीन बटर से ग्रीस किया था, लेकिन यहाँ पर रिफाइंड ऑयल से टीन ग्रीस करेंगे। देन हमने फर्स्ट video में बटर पेपर यूज़ किया था, लेकिन इस video में हम बटर पेपर यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ रिफाइंड ऑयल से ही टीन को अच्छी तरह से ग्रीस करेंगे। देखिए जब आप नए नए इस फील्ड में आते हो तो आपको पहले तो सबसे बड़ा आपके मन में डर होता है कि मेरा केक चिपक जाएगा, वो डीमोल्ड नहीं होगा, ये सारी बातें मन में रहती है। लेकिन जब से प्रैक्टिस आपने करना स्टार्ट किया है, आपकी प्रैक्टिस बढ़ जाती है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, तो आपको विथ ग्रीस ही आप अच्छी तरह से केक बेक कर सकते हो। आपको पार्चमेंट पेपर या बटर पेपर की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ती। देखिए हम यहाँ पर हाफ के जी का केक बना रहे हैं तो हमने वन कप प्रीमिक्स लिया है। ये वन कप प्रीमिक्स मतलब ये मेरा वन एट्टी ग्राम का है और अगर आप एम एल में देखोगे तो ये टू हंड्रेड एंड फिफ्टी एम एल का है।
जब भी आप प्रीमिक्स लेते हो तो बिल्कुल हल्के हाथ से आपको ये कप फिलअप करना है। कहीं पर भी आपको ये प्रीमिक्स प्रेस नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथ से आपको ये कप भर लेना है। आज जो हम फ्लेवर बना रहे हैं इसके लिए हमें चॉकलेट प्रीमिक्स की ज़रूरत है, मतलब ये चॉकलेट स्पॉन्ज बनेगा। मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ कि ये कप हमें बिल्कुल फ्लैट चाहिए। बिल्कुल फ्लैट मतलब क्या, तो इस तरह से पैलेट नाइफ या बड़े वाले स्पून की मदद से ये बिल्कुल फ्लैट कर लेना है। तो ये हो गया हमारा 180 ग्राम। अगर आपके पास वे बैलेंस हो तो वेल एंड गुड, आप मेजर करके one eight sorry one hundred eighty gram लीजिए। अगर नहीं है तो इससे भी मेजरमेंट परफेक्ट आ ही जाता है। और अगर इस मेजरमेंट से आपका केक हाफ के जी से कम बनता है तो क्या करेंगे, तो आप 200 ग्राम प्रीमिक्स लेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी वाइज प्रीमिक्स की क्वालिटीज़ अलग रहती है, तो आप 20 ग्राम बढ़ा सकते हैं। तो चलिए, हमने केक जेल जो बीट कर लिया था उसमें ये प्रीमिक्स डाल दिया। देन हम पहले तो स्लो स्पीड पर ये बीट करेंगे। उसके बाद एक कप में हमने one fourth cup normal water लिया है, वो धीरे धीरे हमें ऐड करना है, बिल्कुल एकदम से हम ये वाटर ऐड नहीं करेंगे। हालांकि हमने वन कप प्रीमिक्स लिया है, मतलब आधा कप इसमें वाटर जाएगा, लेकिन हमने one fourth cup already cake gel beat करते टाइम उसमें डाल दिया था, तो रह गया हमारा वन फोर्थ वाला ही कप, मतलब आधा कप वाटर इसमें ऐड होगा ज़रूर, लेकिन वो भी आपको धीरे धीरे ऐड करना है। बैटर की कंसिस्टेंसी आपको चेक करनी है, उसके बाद ही आप धीरे धीरे इसे ऐड करेंगे। यहाँ पर बैटर आपको लो टू मीडियम स्पीड पर ही बीट करना है, हाई स्पीड पर बिल्कुल भी बीट नहीं करेंगे आप। तो सबसे पहले हमने ये बैटर सिर्फ एक मिनट तक ही बीट किया है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। वन टेबलस्पून यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ऐड होगा। रिफाइंड ऑयल मतलब जिसे किसी भी तरह का फ्लेवर नहीं होता, वो वाला रिफाइंड ऑयल हम ऐड करेंगे। एक बात आपने ऑब्ज़र्व की है कि जब भी हमने केक जेल बीट किया था उसमें प्रीमिक्स मिक्स किया, लेकिन उस टाइम हमने ऑयल ऐड नहीं किया था। बिल्कुल एक मिनट तक बैटर बीट किया और उसके बाद ही हमने इसमें रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। ये बहुत बड़ी ट्रिक है, आप यही प्रोसीजर अगर फॉलो करोगे तो आपका स्पॉन्ज बिल्कुल बेकरी स्टाइल डेफिनेटली बन जाएगा। यहाँ पर मैंने कहा बेकरी स्टाइल, एक्चुअली ये स्पॉन्ज बेकरी से भी बहुत बढ़िया बन जाता है, लेकिन हर एक कस्टमर या हर एक व्यूअर की डिमांड होती है कि बिल्कुल बेकरी स्टाइल वाला हमें स्पॉन्ज चाहिए, तो वही वाला ये स्पॉन्ज है।
तो यहाँ पर हमने पहले एक मिनट तक बैटर बीट किया, उसके बाद रिफाइंड ऑयल ऐड किया, देन हमने दो मिनट तक ये बैटर अच्छे से बीट किया है। मतलब ये हमारे बिल्कुल थ्री टू फोर मिनट्स की प्रोसीजर होती है। अगर आप ये बैटर हैंड विस्कर से भी बनाओ तो भी चलेगा, लेकिन जब आप हैंड बीटर से ये बैटर विस्क करते हो, बीट करते हो, तो ये बहुत बढ़िया स्पॉन्ज बनता है। देखिए इतना वाटर हमारा बच गया, मतलब बिल्कुल वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम हमारा वाटर बच गया। लेकिन फटाक से ये ऐड मत कीजिएगा क्योंकि हमें बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी मिल चुकी है। तो चलिए, टिन हमने रिफाइंड ऑयल से ग्रीस किया था, उसमें हमने बैटर इंसर्ट किया। यहाँ पर कहीं पर भी हमने बटर पेपर यूज़ नहीं किया है। इसका मैजिक तो आपको अगले वीडियो में देखने को मिलेगा ही। देन नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी बैटर आप टिन में इंसर्ट करते हो तो आपको टिन अच्छी तरह से टैप करना है। अगर आप अच्छी तरह से टैप करोगे तो इसमें एयर बबल्स ट्रैप नहीं होंगे, बैटर बहुत ही अच्छी तरह से बेक होगा। तो चलिए अब हम इसे आधा घंटा बेक करेंगे तो हमारा स्पॉन्ज आधे घंटे बाद बिल्कुल इस तरह से बेक हो चुका है। मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, टूथपिक बिल्कुल हमारी क्लीन मिली है हमें, मतलब हमारा स्पॉन्ज बहुत ही बढ़िया बेक हो चुका है। सिर्फ हमने एक पतीले में इसे बेक किया है। हमने फर्स्ट वीडियो में ये सारी, फर्स्ट एंड सेकंड वीडियो में ये सारी बातें आपको इन डिटेल दिखाई है। आप वो वीडियोस देख लो तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि हमने किस तरह से ये बेक किया। अभी हमारा स्पॉन्ज गर्म है तो हम इसे लगभग 20 से 25 मिनट तक रूम टेम्परेचर पर ही हम इसे ठंडा कर लेंगे। ये हमारा केक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर में बन रहा है, इसमें फीलिंग भी बहुत बढ़िया है और ये टेस्ट में तो बिल्कुल लाजवाब है। तो इस केक के फिलिंग में क्या यूज़ होगा इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो तक वेट करना पड़ेगा। और इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो या कोई बात आपको मतलब मेरी सिखाई हुई कोई बात आपको समझ में नहीं आती, कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट सेंड कीजिएगा। अदरवाइज़ आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो, क्योंकि ये सीरीज़ स्पेशली आपके लिए डिज़ाइन की गई है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन आपकी क्वेरी सॉल्व करना ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो चलिए अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.